दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel पे। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे तीन मई के बाद लॉकडाउन पर क्या होगी रणनीति, पीएम मोदी ने मंत्रियों के साथ की चर्चा। जी हां दोस्तों, पीएम मोदी ने मंत्री के साथ चर्चा की है कि तीन मई के बाद क्या होगी लॉकडाउन की स्थिति। दोस्तों हम आपको इस वीडियो में बताएंगे क्या हुई है चर्चा और कौन सा जिला कौन से जोन में रहेगा, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। कोरोना संकट और लॉकडाउन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में अहम बैठक हुई है। बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, रेल मंत्री पीयूष गोयल, वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman, C D S general Bipin Rawat समेत कई अफसर मौजूद रहे। बताया जा रहा है कि बैठक में लॉकडाउन के दूसरे चरण की समीक्षा की गई है। सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि बैठक में तीन मई के बाद सरकार की रणनीति और चार मई में क्या क्या यानी छूट दी जा सकती है, इस पर चर्चा की गई है। माना जा रहा है कि पिछले एक दो दिन में गृह मंत्रालय की नई गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। इसमें किन यानी किस जोन में क्या छूट दी जाएगी, क्या है ब्यौरा सारा इसमें आ जाएगा। दोस्तों तीन मई को खत्म हो जाएगा लॉकडाउन दो। दोस्तों गौरतलब है कि लॉकडाउन का दूसरा चरण तीन मई को खत्म हो जाएगा और देश में कोरोना मरीजों का आंकड़ा पैंतीस हजार के पार हो गया है। ऐसे में सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती सरकार को यानी संक्रमण को रोकने के केंद्रीय मंत्रियों और अफसरों के साथ बैठक से पहले पीएम मोदी से सभी प्रदेशों के मंत्रियों से बात की है। दोस्तों आपको बता दें कि कोरोना से निपटने के लिए राजनीति में थोड़ा बदलाव किया जाएगा। लॉकडाउन का लॉक खोलने के लिए पूरे देश को पहले ही तीन जोन में बांटा जा चुका है, लेकिन अब जोन के पैमाने बदले गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने तीन मई के बाद कौन से जिले रेड जोन में हैं और कौन से ग्रीन जोन में, इसकी पूरी लिस्ट पैमाने के आधार पर तैयार की है। दोस्तों स्वास्थ्य मंत्रालय ने लॉकडाउन खत्म होने की तारीख यानी तीन मई के बाद की लिस्ट के लिए एक सौ तीस जिले रेड जोन और दो सौ चौरासी ऑरेंज जोन और तीन सौ उन्नीस जिले ग्रीन जोन में शामिल किए गए हैं। देश के मेट्रो शहर रेड जोन में ही रहेंगे, जहां पर कोरोना वायरस फैलने का अधिक खतरा है। दोस्तों ग्रीन जोन यानी वो जोन है जहां इक्कीस दिन से कोई केस नहीं आया है। पहले ग्रीन जोन में वो जोन थे जहां अट्ठाईस दिन से कोरोना का कोई केस नहीं आया था। इस नतीजे पर यह होगा कि ग्रीन जोन में अब ज्यादा जिले शामिल होंगे। तो दोस्तों इस तरह से ये सारे जिले सारे जोन में बांट दिए गए हैं। ये प्रधानमंत्री से बातचीत की है सभी मंत्रियों ने। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों आपने अपना कीमती समय दिया इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।